आज सुबह में कोई भी ब्लॉग नहीं बना रही थी और आज सोचा में इविनिंग का मेरा रूटिन दिखाऊगी इविनिंग से नाइट तक का रूटिन दिखाऊगी सटेल को उनका पर झाज और वही गेऊ हैं और उनको आते आते लेट भी होजाएगा ब пошते और वहीं हो से अध्यूग अरूटक हैं और वह बाभू बैटा-बैट के टीवी देख रहे हैं उसका वह भी उठ गया है 40 मिनेट से पहले ही उठ गया था, 5.40, 45 को से उठा था, और उठके उसका दूद, इविनिक स्नाक्स हो गया, उसका अब थोड़ी दर चीवी देखेगा, फिर पढ़ने के लिए बेटेगा, और बेटी का भी पढ़ने के लिए बेट गया, ये बेटी, 36.30 को ओने को जा रहा है अब में दिया भी जलाओंगे, इविनिक को तो यहाँ पे मैं थोड़ी दर बेटी हूँ, वैसे इस टाइम में हभी आते हैं आफिसे, तो मेरा एक आदत हो गया है, ये उन्डे के पास बेटकर उनको निहार ना देखना कि आये या नहीं, तो आज तो लेट आएंगे, तो अब आदत हो गया है, तो में यहाँ पे तोड़ी दर बेट दें, बेट जाती हूँ, अच्छा लगता है, थोड़ा ऐसे, मन, मन, मतलब फ्रेस हो जाता है, यहाँ पे बेटके, दो चार गाड़ी को ही देख लेती हूँ, और अभी जाओंगी, दिया जलाओंगी, उसके बा बेटी का सबजी, चलो बाबा, अभी टीबी बन कर लो, तिक ताती हो गया न, अभी पढ़ने के जो जाओंगी, बुट लेकर आजो, और उसको भी पढ़ाने के लिए बिठा दोंगी, और बेटी तो बेट गई हूँ उसके अंदर, फिर भी एक बार चेक कर लिए तो बेट किचन में चली जाओंगी, आटा गुंद कर सबजी कट करकर अग दोंगी, थोड़ी तर के बाद बनाओंगी डिना, और यह रहा बेटी, वह भी पढ़ने के लिए बैट गई है, और यहां पर मैं थोड़ा पेट साइज कर दूगी, दोनों बेट को, और यहां पर एक केंडल जला देती हुमें साम को, थोड़ा अच्छा खुसबू आता है, और यहां पर पढ़ रहा है मेरा बेटा, अब साम को जो दूद पी थी बच्चे ने, उसको बस रख रहे हुँ, और अब एज़िटेबल कटिंग करूंगी, आज तो लखी आलू का सबजी बनाओंगी, बहुत सिंपूल सा बनाती हुमें, लखी आलू का, और आटा भी गुंद के रख दूंगी, अब मेरे लिए बनाओंगी में ग्रीन टी, अब में इसमें डालूंगी हनी, और यह यहां पे में कट करके रख दी वेज़िटेबल, और यह तो आटा गुंद के रख दिया है, थोड़ी दर के बाद में बनाओंगी, बिजाकर बेटा को थोड़ा दर पढ़ाओंगी, अब लखी आलू सबजी भी बना दूगी, पहले में कुकर में ओईल ले लिया, जीरा और तेजपता का तड़का लगा दूगी, और एक सुखी इच, बस आलू को डाल कर फ्राई कर दूगी थोड़ी दर, अब लखी डाल दूगी, लखी भी आलू के साथ मिला के थोड़ी फ्राई कर दूगी, अब इसमें डालूँगी में टमाटर, और नमक, थोड़ा सा हल्दी और लाल मिर्स पाउडर, यह हापप स्पुनी डालूँगी, लखी में दादास मसाला नहीं चाहिए, वो आच्छा नहीं लगेगा, जितना कम मसाला है, में ही लखी बहुत आच्छा बनता है, और यह दो सुखाई बनेगा, रोटी के साथ खाने के लिए बहुत आच्छा लगता है, और थोड़ा सा बास पाने दूगी, हाप कप से भी कम पाने दूँँ मैंने, मस अब इसको मिला के, एक सिटी लगा दूगी बास, एक सिटी में ही लखी हो जाएगा, अब मैं रोटी भी बना दूगी, और आव अब भी फोन किये थे, उनको और आदा घंटा लगेगा, अब दे दूँगी बच्चे को मैं डिनर, पहले बच्चे को खिला होंगे, और हभी आने के बाद, मैं किचिन का सारा काम खतम करके, खाना खाएंगे हम लग दोनो, अब डिनर तो हम साथ में ही करते हभी और में, जितने भी लेट हो हम साथ में करते, अब बच्चे खा रहें डिनर, और ये बाकी गुंदा हुआ आटा में फ्रीज में रख दूँगी, स्टोर करके, सुबह में तो रोटी बनाती हूँ, ये पराठा बनाऊंगी तो मुझे यूज हो जाएगा, और ये सारा बरतन में उटलिटी में निकल दूँगी, क्लीन करने के लिए, वो सुबह आकर क्लीन करती है, और ये रहा मेरा डिनर बनाने के बाद का किचन का हालत, और ये जो में आटा रोटी बेलने के लिए यूज होता है, वो ये यह पर रखती हूँ, और ये गुंदा ह और हभी भी बोले, अभी 5-10 मिन में आजाएंगे वो भी, तो मेरा भी तब किचन भी क्लीन हो जाएगा, 10-15 मिन लगेगा मुझे, और मैं रात में अच्छे से किचन को क्लीन करके ही सोती हूँ, कि चाहें कितना भी लेट हो, कितना भी रात हो, ये बरतन तो मुझे करना नह जाती है, मेरी हाउसेल पर वो तो कर लेती है, पर किचन को मैं अच्छे से क्लीन करती हूँ, और ये आगे मेरा हभी, बोल्डो हाई करने के लिए, किचन को भी स्प्रेय लगा दूँगी, और ये स्प्रेय में खुदी बनाती हूँ, ये कोलिन का डिबामे में रख देती थोड़ा विनेगार, और तीन-चार ड्रफ्स, गीश्वासर, लिक्वीड, और ये सो मिला के में और थोड़ा पानी, मिला के में ये ग्यास और चिमनी होचने के लिए मुझे काम आता है, कोलिन में नहीं डालती हूँ, किचन में, कभी-कभी में मिस्टर मॉसल्स भी यूज करती हूँ, यह तो यह स्प्रे, यह डेली बेसिस में यह ग्यास टोप क्लीन करने के लिए बहुत अच्छा होता है, हमें पूरा पोच लोगँ, चिमनी, ग्यास, सारे चीज़ को, और यह में रात में ही पोच्थी हूँ, चिमनी को दिन पर नहीं पोच्थी हूँ, जितना रात को हम लोग क्लीन कर लेंगे सुबह उठकर हमें आच्छा क्लीन बला किचन मिलता है तो माइन फ्रेश हो जाता है और तुरंदी ब्रेकफस्ट बनाने के लिए मूड बहुत फ्रेश लगता है कि नहीं तो थोड़ा चिची चिची लगेगा अगर गंदा किचन में लेगा तो कि हमारा डिनर भी जल्दी हो जाता है तो मुझे आच्छे से टाइप मिलता है किचन क्लीनिंग करने के लिए आज थोड़ा हवी लेट आये करके लेट हुआ नहीं तो हमारा डिनर नाइन ओक्लक तक हो जाता है सबका डिनर फिर नाइन से नाइन थाटी नाइन फोर्टी फैब तक में किचन में सारा काम दिप्ता देती हूँ फिर सटर्डे नाइट हमारा मुभी का प्लांट रहता है आम डेली एक मुभी देखते सटर्डे को बच्चों के साथ देखते अच्छा वाला मुभी जो बच्चे भी देख सके और आम भी देख सके अब मैं ग्यास को घिस-घिस के घिस-घिस के क्लिन कर रही हूँ सुबह तो मैं ऐसे ही नर्मल पानी से पूछ लेती हूँ कपड़े से पर नाइट में मैं स्प्रे डालके पूछती हूँ और टाइल्स को तो दो तिन बार होता है क्लिन और ये कनर में मैं आईल लगती हूँ तो इसको भी पूछ लेती हूँ अच्छे से सब पांदस में लगेगा पर थोड़ा सा अलसी अगर आ जाएगा तो ये गंदा होते होते रहे जाएगा इसलिए थोड़ा सा जब टाइम मिलता है किचेन में साप करना ही अच्छा है और ये मैं बेलन को भी साप करके रख देती हूँ उसके लिए वेट नहीं करती हूँ क्योंकि खरब हो जाएगा और मुझे सुबह सुबह भी चपाती बनाना होता है क्योंकि अच्छा है किचेन को मैं हमेशा में ही क्लीन करती हूँ खूद करती हूँ मुझे अच्छा लगता है मेरी किचेन को मुझे खूद ही क्लीन करने में में जो सांती मिलता है जितना क्लीन रहता है कोई भी क्लीन करें तो मुझे पसंद नहीं आता है और यह मेरे साफ हो गया है रख दूँगी सुबह चुबह मुझे बहुत जब पहले ज़रू हता है ग्यास बनल और बेलन को इसलिए में खूद करके रख देती हूँ अब सिंको भी में क्लीन कर लूँगी वास कर लूँगी सिंको तो बरतन जितना घिसना ज़रूरी है उससे ज़्यादा भी ज़रूरी है सिंको घिसना क्योंकि बहुत हाईजन निक रहता है कोक्रोस बगारा नहीं आएगे इसलिए सिंक को मिनिमम दिन में में दो बर घिसती हूँ लांच के बाद घिसती हूँ और रात में डिनर के बाद यह तो मैं बरतन को जैसे साप करती हूँ शिंक वह जैसे ही साप कर लेती हूँ तो गंदा नहीं लगता है और शिंक बहुत अच्छे से साइनिंग भी रहता है झाल झाल शेलब्य मिंपोच लूँगी इसको भी में पोच लेति हूँ कभी दिन में पोच नियुक राद में पोच लेति हूँ कोदिन मैं तो एक बार में जरूर पोच दियूँग और जो मैं डिबा को टुटी हूँ दिनicide बार आचार का डिबाओ जो भी में रेगुलर जो टाच करती हूं उसका भी एक बार पोच के रख देंगे तो ज्यादा टाइम नहीं लगता है बास एक मिनेट दो मिनेट का टाइम है पर क्लीन रहता है नीट रहता है कि चन और इसमें इतने जो यह सेल्प में मैं जो सामान र और उसको तो यही पर ही रख दूंगी ग्यास का बना लिया सबको मैं सुबह यूज करूंगी तब तक यह ड्राइब ही हो जाएगा अब बारी है एकवागाड की एकवागाड का अंदर जितना साप होना है बाहर भी उतना ही साप होना जरूर ही है चोटा चोटा मच्छर भी आ जाता है तो जितना हम क्लीन रखेंगी हमारा कीचेन घर को उतना ही अच्छा है और यह लास्ट में मैं आधा लिम्बू को लेकर सिंक में इसे घिस देती हूँ क्योंकि दिन भर खाना आवास करते हैं इसमें तो एक अच्छा वाला खुसबू आता है स्मेल आता है और काक्रोज भी नहीं आता है यह पूरा एक अधा लिम्बू को लेकर मैं अच्छे से घिस लेती हूँ सिंक में तो एक नेच्छुरल सा लिम्बिन का स्मेल रहता है शुबध सभभ भी स्मेल रहता है तो एक फ्रेस, पूरा Phoरा किचन मिलता है मुझे सभ़ यह टिप्स यह आप जरूर कीजिए आधा लिम्बू आधा ही चाहिए इसको पूरा अच्छे से आप घिस लिजिए पूरा सिंक में देखिए एक बेड़ स्मेल जो रहता है ना पूरा चला जाता है वह स्मेल और अब यह सारे जो ट्रावल यूज की थी और हवी का लांच बेग में भीगों के रख दी हूं वह सुभा में क्लिन करूंगी आधा पूरा रात को में भीगों के रख देती हूं अब मैं अच्छे से हेंड वास करकर जाओंगी मैं खुद भी फ्रेस हूंगी डिनर खाओंग और यह ड्रेस भी चैंज कर लूँगी मैं और यह आलू प्याज का बस्केट मैं यही पर रखती हूं सुभा सुभा मुझे यूज होता है और यह रहा मेरा आप्टर क्लिनिंग किचेन यह सुभा के लिए रेडी हो गया मेरा किचेन ब्रेकफास्ट बानाने खेली चली आब कर देते किचेन को बाई बाई और आप लोगों को कैसे लागा मेरा नाइट किचेन क्लिनिंग प्लीज मुझे कमेंट में लेखिए और अब मैं चाल जाओंगी फ्रेस होने के लिए फिर खाना खाएंगे हभी और में जाओंगी और आआ सकत्क दो जाओंगी यह भ ले द болी किचेन फ्राड़ा नाब मैं, प्राष़ाओंगी फ्लीज मैं रष्वाइब और में रिमा नाइड़ा जाओंगी мыш нач9 as अब खाना खारे हम लंग होरो हभी को टाइम दिखा रहे हूं क्योंकि अभी दस बाजरा है दस और काल ग्रहन है इसलिए हम घर पे ममे बोली थी कि साड़े दस बज दा खाना खा ले ना तो वहीं बोली कि जली जली खाना खा लेते नहीं तो साड़े दस के बज नहीं खाएंगे आज तो बहुत लेट हो गया हमारा दिनर और यह मैं चामस को चाट रहे हूं मुझे रोटी के साथ अच्छा राच्छा लगता है राइस के साथ मैं ने खाती हूं कि बच्चे को बुला रही हुए आजाओ खालो थोड़ा थोड़ा क्योंकि मैं बच्चों के साथ खाना खाना में मुझे बहुत आचा लगते आज तो बच्चे जल्दी खा लिये थे तो मैं बुले आजाओ एक एक बैट ले लो मुझसे तो बच्चे भी खुश होकर भाग भ चलिए दोस्तों आज फिर में रहती हूँ मेरी ब्लॉक को एंड करने का टाइम आ गया है बाई बाई फ्रेंड्स बाई बाई आगर मेरी वीडियो थोड़ा भी पसंद आया प्लीज मुझे लाइक कीजिए मेरी वीडियो को लाइक कीजिए